हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल एग्जाम विटा में। और यहाँ पर इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं केंद्र शासित प्रदेश के बारे में। तो केंद्र शासित प्रदेश के बारे में यहाँ पर हम जानेंगे कि आखिर ये केंद्र शासित प्रदेश होता क्या है, और इसके बाद हम जानेंगे कि जो केंद्र शासित प्रदेश होता है वो क्यों बनाया जाता है। इसके साथ ही हम देखेंगे कि भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं और उनकी राजधानी कहाँ पर है। फिर हम देखेंगे कि जो केंद्र शासित प्रदेश है और एक राज्य है, इनके बीच में क्या अंतर होता है। और अंत में देखेंगे कि कौन सा आर्टिकल हमारा राज्य के लिए है, कौन सा आर्टिकल या फिर संविधान का भाग हमारा केंद्र शासित प्रदेश के लिए है। तो आइए हम शुरुआत करते हैं इस वीडियो को और सबसे पहले समझते हैं कि केंद्र शासित प्रदेश क्या होता है और इनको क्यों बनाया जाता है। देखिए, केंद्र शासित प्रदेश क्या होता है, मुझे लगता है कि आप में से ज्यादातर लोगों को पता है। यह हमारा भारत है और भारत को हम राज्यों का संघ कहते हैं। अब देखिए, भारत में बहुत सारे राज्य हैं, इसके साथ साथ बहुत सारे छोटे-छोटे ऐसे इलाके हैं जहां पर केंद्र सरकार खुद से अपना शासन चलाती है। राज्यों में क्या होता है, राज्य की खुद सर, खुद की सरकार होती है जो कि अपने राज्य के लिए नीति या फिर पूरा व्यवस्था को तय करती है, पुलिस कंट्रोल करती है, सभी चीजें करती है। लेकिन केंद्र सर, जो केंद्र शासित प्रदेश हैं वो ऐसे इलाके हैं भारत के जो कि बहुत ही छोटे हैं या तो या फिर किसी और रीजन से वहां पर केंद्र सरकार डायरेक्टली शासन चलाती है। यानी यहाँ के लिए जो नियम कानून है वो कौन बनाएगा, केंद्र सरकार बनाएगी। जो भी चीजें यहाँ के लिए तय करनी है वो कौन करेगा, केंद्र सरकार करेगी। यहाँ पर जो रोड बनना है, सड़क बनना है, पोस्टिंग करना है, सभी चीजें करनी है, किसके द्वारा किया जाएगा, केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा। यानी कि यहां पर डायरेक्टली कंट्रोल किसका होता है, केंद्र सरकार का होता है। हम सभी जानते हैं कि जो राज्य है, कोई भी राज्य हो, वहां पर केंद्र सरकार डायरेक्टली दखल नहीं दे सकती है। राज्य सरकार जो है वो वहां पर पुलिस वगैरह सभी चीजों को मैनेज करती है। लेकिन जो केंद्र शासित प्रदेश होता है, यहां पर केंद्र सरकार डायरेक्टली कुछ भी कर सकती है। पुलिस को डायरेक्टली वो ऑर्डर दे सकती है, कोई भी रोड बनवा सकती है। यानी जो भी आप, आप एक तरीके से अपने राज्य में जो भी आप मुख्यमंत्री से चाहते होंगे, आप अगर केंद्र शासित प्रदेश में हैं तो वहां पर आपको वो दिल्ली से मांगना होगा, केंद्र शासित जो आपका केंद्र सरकार है उससे मांगना होगा। कुछ राज्य, कुछ इलाके ऐसे हैं, कुछ केंद्र शासित प्रदेश जहां पर मुख्यमंत्री की व्यवस्था है, लेकिन वहां पर कैसी व्यवस्था है उसको हम अभी थोड़ी देर में बात करेंगे। तो आप समझ गए कि केंद्र शासित प्रदेश क्या होता है। केंद्र शासित प्रदेश हमारे भारत देश का वैसा इलाका है जहां पर केंद्र सरकार जो है वो अपना खुद का डायरेक्टली शासन करती है, डायरेक्टली सभी चीजों को मैनेज करती है। अब हमारे सामने सवाल आता है कि केंद्र शासित प्रदेश क्यों बनाए जाते हैं, केंद्र शासित प्रदेश बनाने की जरूरत क्या पड़ी हमारे देश में, जबकि हमारे देश में इतने सारे राज्य बन रहे थे, तो इनको भी या तो राज्य बना देते या फिर बगल वाले राज्य में मिला देते, इतने ज्यादा माथा दर्द करने की क्या जरूरत थी। तो देखिए, इसमें यहां पर हमें यह समझना चाहिए कि जब हमारा भारत जब हमारा भारत एक तरीके से पूरा बन रहा था, यानी भारत का एकीकरण हो रहा था, तो उसमें बहुत सारी चीजें आई जिनकी वजह से या तो इनको अलग रखना पड़ा या फिर बहुत सारे इन क्षेत्रों के प्रशासनिक कारण हुए, राजनीतिक कारण हुए, भौगोलिक कारण हुए या फिर सांस्कृतिक कारण हुए, जिनकी वजह से इनको अलग रखा गया। सबसे पहले हम भारत के एकीकरण की बात करें तो हम सभी को पता है कि भारत पर किसका शासन था? अंग्रेजों का शासन था। लेकिन यहाँ पर भारत में भी कुछ ऐसे इलाके थे जहाँ पर अंग्रेजों का नहीं बल्कि या तो पुर्तगीज का या फिर जो हमारे फ्रेंच थे, फ्रांसीसी थे, उनका शासन था। तो जैसे कि यहाँ पर जो हमारा पुडुचेरी है, माहे है, काराकल है, यनम है, ये किसके पास था? ये फ्रांसीसियों के पास था। तो जब फ्रांसीसियों से इस इन इलाकों को वापस लिया गया तो इन इलाकों को बात हुआ कि अब इनके ऊपर शासन कैसे किया जाए, शासन कैसे चलाया जाए। तो यहाँ पर किया गया कि नहीं, इनको हम अलग के बगल वाले राज्यों में नहीं मिलाएँगे। क्यों नहीं मिलाएँगे? काफी समय से ये जो इलाके हैं ये अपने अलग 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 अगल बगल के क्षेत्रों से कटे हुए हैं और इसके साथ ही यहाँ पर शासन व्यवस्था अलग है। यहाँ पर फ्रांसीसी शासन कर रहे हैं, बाकी के पूरे भारत पर अंग्रेज शासन कर रहे हैं। तो केंद्र सरकार ने कहा कि ठीक है, आपका जो कल्चर है, आपकी जो व्यवस्था है, आपका जो लिविंग स्टाइल है, उसमें छेड़छाड़ ना हो, कोई भी छेड़छाड़ ना करे, इसलिए हम सभी आपको अलग रखेंगे, आपको आपका अलग सरकार देंगे कि आप अपना शासन व्यवस्था अलग से चलाइए। ये एक रीजन है जिसको कि हम सांस्कृतिक कारण में इंक्लूड कर सकते हैं कि जो इलाके एक तरीके से शुरू से अलग रहे हैं, उनकी व्यवस्था अलग रही है, वहाँ के लोगों का कल्चर अलग है, तो उसको बचाने के लिए केंद्र सरकार जो है वो इन इलाकों को बाकी राज्यों से अलग रखती है ताकि यहाँ पर कोई भी इनके कल्चर, रहने के स्टाइल में कोई भी किसी भी तरीके से कोई छेड़छाड़ ना हो। केंद्र सरकार इनके कल्चर वगैरह को बचाना चाहती है। इसके अलावा देखिए दूसरा कारण है भौगोलिक कारण। भौगोलिक कारण में क्या है कि देखिए बहुत सारे हमारे देश में क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर जो ऐसी भौगोलिक स्थिति है कि उनको बगल के राज्य में या तो मिलाया नहीं जा सकता है या फिर उनको राज्य नहीं बनाया जा सकता है। जैसे हम यहाँ पर लक्षद्वीप की बात करें या फिर अंडमान निकोबार आइलैंड की बात करें तो देखिए ये सभी जो क्षेत्र हैं ये सभी या तो क्षेत्र इतने छोटे हैं कि इनको हम राज्य बना नहीं सकते हैं और इनकी स्थिति ऐसी है कि इनको हम बगल वाले इलाके में, बगल वाले राज्य में मिला नहीं सकते हैं। जैसे लक्षद्वीप को आप देखिए, लक्षद्वीप हमारे मेनलैंड भारत जो है, मुख्य भूमि जो भारत है, उससे कितना दूर है लक्षद्वीप या फिर अंडमान निकोबार। तो क्या आप इसको किसी भी राज्य में मिला सकते हैं? किस राज्य में मिलाइएगा? किस राज्य को इस इलाके के शासन की जिम्मेवारी दीजिएगा? नहीं दे सकते हैं। कोई भी सरकार आएगा यहाँ पर ध्यान ही नहीं देगा काम करने के लिए। तो केंद्र सरकार ने कहा कि नहीं, इसको अलग रखेंगे, यहाँ पर शासन हम चलाएँगे, हम सारी चीजों को कंट्रोल करेंगे।
समझ गए? ये एक भौगोलिक कारण होता है। इसके बाद देखिए राजनीतिक और प्रशासनिक कारण। देखिए कई सारे इलाके ऐसे होते हैं जहां पर राजनीतिक कारण ऐसा होता है कि वहां पर केंद्र सरकार जो है वो चाहती है कि वहां पर उसका खुद का शासन रहे, तो इस वजह से भी जो केंद्र सरकार है वो किसी इलाके को केंद्र शासित प्रदेश बना देती है। जैसे जहां हमारा दिल्ली है, अब दिल्ली देखिए हमारे पूरे देश की राजधानी है, वहां पर मुख्यमंत्री भी मौजूद हो, मेरा मतलब है प्रधानमंत्री होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं, या फिर पूरे जो दुनिया के जितने भी हमारे राजनयिक हैं जो कि भारत में आए हैं वो दिल्ली में रहते हैं। और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट भारत सरकार की सारी व्यवस्था कहां पर मौजूद है? दिल्ली में मौजूद है। तो क्या आपको लगता है कि केंद्र सरकार जो है वो उस इलाके की पुलिस, वो उस इलाके की पूरी शासन व्यवस्था किसी दूसरे सरकार के हाथ में दे दे? दे सकती है? नहीं दे सकती है। पूरे केंद्र सरकार जो है उसका मैनेजमेंट का कंट्रोल या फिर उसका सिक्योरिटी का कंट्रोल किसके पास होना चाहिए? केंद्र सरकार के पास होना चाहिए। तो इस वजह से यहां पर आप देखते हैं कि जो दिल्ली है उसको केंद्र शासित प्रदेश रखा गया है कि भाई वहां पर केंद्र सरकार बैठी हुई है तो उसके ऊपर कोई दूसरा कोई या तो कंट्रोल करने की कोशिश ना करे, कोई हमला करने की कोशिश ना करे, पूरा सिक्योरिटी उसके हाथ में रहे। इस वजह से यहां पर दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश रखा गया है। साथ ही ऐसा ही एग्जाम्पल है हमारा चंडीगढ़। यहां पर क्या हुआ था, अब सोचिए कि चंडीगढ़ जो है वो पंजाब की भी राजधानी है, हरियाणा की भी राजधानी है, और चंडीगढ़ जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश है उसकी भी राजधानी है। ऐसा क्यों है कि चंडीगढ़ को भाई किसी एक राज्य को दे देते, मामला खत्म करते, उसको अलग से केंद्र शासित प्रदेश क्यों बनाया गया? तो उसका कारण यह है कि जब पंजाब और हरियाणा अलग हो रहे थे, जब और पंजाब और हरियाणा अलग-अलग राज्य बन रहे थे, तो इन दोनों के बीच में झगड़ा होने लगा कि चंडीगढ़ रखेगा कौन। पंजाब बोलता कि हम रखेंगे, मेरी राजधानी रहेगी, हरियाणा बोलता कि नहीं हमारे राज्य की राजधानी रहेगी चंडीगढ़। तो काफी ज्यादा जब ये झगड़ा बढ़ने लगा तो फिर केंद्र सरकार बीच में आई और बोली कि नहीं, तुम लोग दोनों मत रखो चंडीगढ़ को, हम रखते हैं चंडीगढ़ को, हम चंडीगढ़ को मैनेज करेंगे और तुम लोग दोनों अपनी जो है अपनी राजधानी चंडीगढ़ को बना लो। यानी पंजाब की भी राजधानी चंडीगढ़ हो गई, हरियाणा की भी चंडीगढ़ हो गई, और चंडीगढ़ किसके कंट्रोल में आ गया? केंद्र सरकार के कंट्रोल में आ गया। अब इसके बाद देखिए हाल फिलहाल में हमारे देश में दो नए केंद्र शासित प्रदेश बने हैं, कौन-कौन से? जम्मू और कश्मीर और लद्दाख। तो यहां पर देखिए लद्दाख और जम्मू और कश्मीर को अलग-अलग किया गया है, धारा 370 को हटाया गया है। अब यहां पर देखिए बात यह है कि काफी लंबे समय से जो लद्दाख के लोग थे वो एक तरीके से चाहते थे कि जम्मू कश्मीर से उनको अलग कर दिया जाए। क्यों? क्यों चाहते थे वो? क्योंकि देखिए जो पहले एक राज्य था ना जम्मू और कश्मीर, वहां पर एक पूरी व्यवस्था चलती थी कि आपका जो घर का डिजाइन होना चाहिए वो एक होना चाहिए, लेकिन वो होना किसके हिसाब से चाहिए? जैसा कि जम्मू और कश्मीर के रीजन में जरूरत है। तो यहां पर भी भौगोलिक कारण को आप इंक्लूड कर सकते हैं कि जो लद्दाख का रीजन है, यहां की जो भौगोलिक स्थिति है वो आपके जम्मू और जो हमारा कश्मीर का रीजन है उससे काफी अलग है। तो यहाँ पर पूरी व्यवस्था अलग होनी चाहिए, यहाँ पर अलग होनी चाहिए, इस वजह से ऐसा कहा गया, ऐसा किया गया। लेकिन इसके बहुत सारे रीजन है, धारा 370 हटाना था, यहाँ पर और भी चीजें करनी थी, बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से ऐसा किया गया है। तो आप चाहें तो इसके लिए बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियोस अवेलेबल हैं कि ऐसा इनको अलग-अलग क्यों डिवाइड किया गया, क्यों क्या किया गया, 370 कैसे हटाया गया, उनको आप यूट्यूब पर पढ़ सकते हैं। यहाँ सिर्फ हम केंद्र शासित प्रदेश की बात कर रहे हैं। तो देखिए अब हम आगे बढ़ते हैं। हमने देख लिया कि केंद्र शासित प्रदेश क्या होता है, केंद्र शासित प्रदेश क्यों बनाए जाते हैं, और इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि हमारे देश में कौन-कौन से केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनकी राजधानी कहाँ है, और एक तरीके से उनके बारे में हम जानते हैं। हमारे भारत में अभी कुल मिलाकर 8 केंद्र शासित प्रदेश है। पहले कितने थे? पहले थे 7। पहले थे 7। कब? जब ये जो जम्मू कश्मीर राज्य है ये 2 केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित नहीं हुआ था। ये कब हुआ? ये हुआ 1 अक्टूबर 2019। डेट याद है ना आपको? 1 अक्टूबर 2019 को जो हमारा जम्मू कश्मीर राज्य था वो जम्मू कश्मीर और लद्दाख 2 केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित हो गया। ऐसा होने के बाद हमारे पास हो गए कुल मिलाकर 9 केंद्र शासित प्रदेश। लेकिन फिर क्या हुआ? फिर एक, सॉरी, छब्बीस, हाँ, छब्बीस जनवरी 2020, 26 जनवरी 2020 को क्या हुआ? केंद्र सरकार ने एक डिसीजन लिया, मतलब डिसीजन पहले ही हो गया था, दिसंबर में ही हो गया था। 26 जनवरी को यह लागू हुआ था। 26 जनवरी को जो हमारे पास यहां पर आप देख रहे हैं ना, दादर और नगर हवेली और दमन और दीव, ये दो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे। इनको मिलाकर एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। और अब हमारे पास कितने केंद्र शासित प्रदेश हो गए? 8 केंद्र शासित प्रदेश हो गए। राज्य कितने हो गए? 28 राज्य हो गए। 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश। तो कौन-कौन है, उनकी राजधानी कहाँ है, इनके बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। अब देखिए सभी 8 केंद्र शासित प्रदेशों को देख लेते हैं, उनकी राजधानी देख लेते हैं। सबसे पहला है दिल्ली। दिल्ली का तो आपको पता है कि न्यू दिल्ली है राजधानी। अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार यहां पर है, यहां पर इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। इसके बाद है चंडीगढ़। चंडीगढ़ का मैंने पहले ही बताया कि चंडीगढ़ ही राजधानी है। दादर और नगर हवेली और दमन और दीव, इसकी राजधानी यहां पर है दमन, यहां पर आप देख सकते हैं। इसके बाद जम्मू और कश्मीर, जम्मू कश्मीर की दो राजधानी है, जम्मू और श्रीनगर। आपको पता है गर्मी और सर्दी में अलग अलग राजधानी होती है जम्मू कश्मीर में। फिर लद्दाख, लद्दाख जो है, लद्दाख की राजधानी लेह, यहां पर आप लद्दाख को देख सकते हैं। इसके बाद लक्षद्वीप, लक्षद्वीप की राजधानी कवरत्ती है, यहां पर आप देख सकते हैं कवरत्ती।
फिर पुडुचेरी, पुडुचेरी की राजधानी यहाँ पर पुडुचेरी है। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि जो आठों हमारे पास केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके बारे में और इनकी राजधानी कहाँ पर है ये हमने देख लिया। अब इसके बाद आते हैं कि जो केंद्र शासित प्रदेश हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। हमारे भारत में देखिए ऐसी व्यवस्था की गई है कि हमारे भारत में दो प्रकार के केंद्र शासित प्रदेश होते हैं। दो प्रकार कहने का मतलब क्या है? दो प्रकार कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश होगा उसमें दो तरीके के केंद्र शासित प्रदेश होंगे। पहला ऐसा केंद्र शासित प्रदेश जहाँ पर विधायिका मौजूद होगी और दूसरे ऐसा जहाँ पर विधायिका मौजूद नहीं होगी। विधायिका कहने का मतलब कि जो आप देखते हैं विधानसभा होना, मुख्यमंत्री है, मंत्री है, विधायक है, ये सभी जो हैं ये सभी क्या कहलाते हैं? ये सभी विधायिका कहलाती है। यानी कि वैसे केंद्र शासित प्रदेश जहाँ का मुख्यमंत्री होगा, जहाँ पर मंत्री होंगे, जहाँ पर आपके विधायक होंगे। एग्जाम्पल में दिल्ली, दिल्ली में देखते हैं आपका विधानसभा चुनाव होता है, पुडुचेरी में विधानसभा चुनाव होता है, जम्मू कश्मीर में होता होना है, अभी तक हुआ नहीं है, लेकिन यहाँ पर ऐसी व्यवस्था की गई है कि यहाँ पर चुनाव होंगे। तो ये तीनों में क्या होंगे? विधानसभा चुनाव होंगे, यहाँ पर मुख्यमंत्री भी मौजूद होगा, मंत्री भी मौजूद होंगे, विधायक भी मौजूद होंगे। लेकिन उसके बाद कुछ ऐसे इलाके हैं, कुछ ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जहाँ पर जो ये व्यवस्था है मुख्यमंत्री वाली या फिर जो मंत्री या फिर विधायक वाली व्यवस्था है वो मौजूद नहीं है। कौन कौन सी जगह पर? अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली, दमन और दीव, लद्दाख और लक्षद्वीप। इन इलाकों में क्या होगा? यहाँ पर विधानसभा चुनाव नहीं कराए जाएँगे, यहाँ पर कोई भी विधायक नहीं होगा, यहाँ पर सीधे केंद्र सरकार का कंट्रोल होगा। अब देखिए यहाँ पर आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि यहाँ पर ये जो केंद्र शासित प्रदेश है, यहाँ पर अगर मुख्यमंत्री मौजूद है, यहाँ पर विधायक मौजूद है, यहाँ पर पूरी व्यवस्था है, तो फिर हम इसको केंद्र सर, केंद्र शासित प्रदेश क्यों कह रहे हैं, इसको हम राज्य क्यों नहीं कहते हैं? उसका एक कारण है। उसका कारण क्या है कि यहाँ पर जो उपराज्यपाल होता है, उपराज्यपाल, उपराज्यपाल जो होता है, इसके पास सारी पावर होती है। जो यहाँ पर राज्य सरकार होगी, मुख्यमंत्री होगा, मुख्यमंत्री से ज्यादा पावर किसके पास होगा? उपराज्यपाल के पास होगा। और कुछ भी काम करना होगा तो उपराज्यपाल राज्यपाल की मर्जी से ही होगा। जो यहाँ पर मुख्यमंत्री है वो अपनी मर्जी से सारी चीजें नहीं कर सकता, कर सकता है कुछ चीजें कर सकता है, सब चीजें नहीं कर सकता है। तो इसलिए यहाँ पर इसको हम केंद्र शासित प्रदेश कहते हैं। समझ गए? ऐसी व्यवस्था। लेकिन राज्य में आप जाइएगा तो राज्य में ऐसा नहीं होता। राज्य में राज्य सरकार जो है वो अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकती है। यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश में ऐसा अगर है व्यवस्था मुख्यमंत्री वाला, तो वहाँ पर मुख्यमंत्री के पास सारे पावर नहीं होते हैं। मुख्यमंत्री से ज्यादा पावर होते हैं किसके पास? उपराज्यपाल के पास, जिसको कि लेफ्टिनेंट गवर्नर की, लेफ्टिनेंट गवर्नर गवर्नर भी कहा जाता है। इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हम देख लेते हैं कि जो हमारा राज्य है और केंद्र शासित प्रदेश है, इनके बीच में क्या फर्क होता है। देखिए, राज्य में क्या होता है, राज्य एक बड़ा इलाका होता है जहां पर खुद की सरकार होती है, एक अलग से सरकार होती है। लेकिन यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश में केंद्र सरकार द्वारा शासन चलाया जाता है। राज्यों में जनता द्वारा चुनी हुई सरकार होती है, केंद्र सरकार द्वारा सीधे प्रशासित और नियंत्रित किया जाता है। यहाँ पर भी सीधी चुनी हुई सरकार के बारे में अभी तुरंत मैंने बताया कि कैसी व्यवस्था है कि सीधे चुना हुआ सरकार रहेगा, लेकिन वो अपनी मर्जी से सभी चीजें नहीं कर सकती है, केंद्र सरकार की मर्जी से ही कर सकती है। इसके बाद कानून को लागू करने की शक्ति निहित होती है। समझ गए इसका क्या मतलब है? इसका मतलब हुआ कि यहां पर जो विधानसभा है वो अपने राज्य के लिए कानून बना सकती है, सभी चीजें कर सकती है, लागू कर सकती है। लेकिन यहां पर जो कानून बनाया जाएगा वो किसके द्वारा बनाया जाएगा? केंद्र सरकार के द्वारा बनाया जाएगा। केंद्र सरकार कानून बनाती है केंद्र शासित प्रदेश के लिए। केंद्र सरकार के साथ संघीय संबंध का आनंद लेते हैं। यहां पर जो केंद्र सरकार है वहां पर एकात्मक संबंध का आनंद लेते हैं। इसका क्या मतलब हुआ? आपने फेडरलिज्म पढ़ा होगा, संघवाद पढ़ा होगा। संघवाद में क्या होता है? एक लेवल पर केंद्र सरकार के लिए एक सरकार, राज्य के लिए एक सरकार, और हमारे देश में अलग से व्यवस्था है कि एक लोकल सरकार के लिए अलग सरकार, लोकल व्यवस्था के लिए। तो वो यहां पर राज्यों पर लागू होती है कि केंद्र के लिए एक सरकार हो गई, राज्य के लिए एक सरकार हो गई। लेकिन यहां पर जब हम केंद्र शासित प्रदेश को देखते हैं तो यहां पर वैसी व्यवस्था नहीं है। केंद्र सरकार एकात्मक सरकार चलाती है यहां पर। इसके अलावा और अंतर यह है कि यहां पर जो विधायी और कार्यकारी शक्तियां हैं वो राज्यों के पास होती हैं, यानी कानून बनाने की, कानून को लागू करने की, इस तरीके की जो शक्तियां हैं वो राज्यों के पास होती है, केंद्र शासित प्रदेशों के पास नहीं होती है। यहां पर देखिए जो राज्य होते हैं वहां पर राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है, यानी कि जो कोई मैटर होगा, कोई प्रॉब्लम होगा तो किसके पास जाया जाएगा? राज्यपाल के पास लोग जाएंगे, मंत्री, विधायक, सरकार बनाने के लिए। लेकिन यहां पर जो राष्ट्रपति होता है वो केंद्र शासित प्रदेश का कार्यकारी प्रमुख होता है, यानी हेड कौन होगा? राष्ट्रपति होगा। इसके साथ ही जो राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रमुख, ये तो बता दिया। यहां पर राज्य आकार में बहुत बड़े होते हैं, ये तो पहले ही बता दिया गया है, आकार में बहुत छोटे होते हैं। यहां पर स्वायत्त शक्तियां होती हैं, यहां पर स्वायत्त शक्तियां नहीं होती हैं। यानी कि जो हमारा संविधान है उसमें जो राज्य हैं उनको एक तरीके से संविधान में ही पावर दिया गया है कि राज्य के काम में, राज्य के डिसीजन में केंद्र सरकार दखल नहीं दे सकती है। लेकिन यहां पर संविधान में केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में यह बताया गया है कि जो केंद्र शासित प्रदेश हैं इनके काम में डायरेक्ट कंट्रोल किसका होगा? केंद्र सरकार का होगा। तो ये एक तरीके से यहां पर अंतर है कि स्वायत्त शक्तियां राज्यों को मिली हुई हैं, केंद्र शासित प्रदेशों को नहीं मिली हुई हैं। यहां पर आप इसको समझ गए होंगे, अंतर को आपने समझ लिया होगा। अब इसके बाद देखिए यहां पर एक तरीके से समझे तो मैं शॉर्ट में इसको बता दे रहा हूं, आप चाहें तो डिटेल में पढ़ सकते हैं। डिटेल में हमने एक वीडियो बनाया है जो अब तक अपलोड हो गया होगा।
कि जो जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके बारे में आप चाहें तो देख सकते हैं हमारे चैनल पर जाकर, उसमें इन सभी चीज़ों को हमने डिस्कस किया है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर अनुच्छेद एक है जो कि बताता है कि भारत जो है वो राज्यों का संघ है। राज्यों का संघ, अनुच्छेद आर्टिकल वन। आर्टिकल टू है, ये क्या कहता है, संसद विधि द्वारा संघ में किसी नए राज्य क्षेत्र को शामिल करके उसका राज्य का दर्जा प्रदान कर सकती है, यानी किसी इलाके को भारत में मिलाकर उसको राज्य का दर्जा दिया जा सकता है। अनुच्छेद तीन कहता है कि जो संसद है वो दो या फिर दो से अधिक राज्यों को मिलाकर या फिर उनके भागों को मिलाकर एक राज्य को अलग कर नया राज्य निर्माण कर सकती है, यानी नया राज्य बनाने का पावर है। इसके बाद देखिए, संविधान का जो भाग छह है, भाग छह में राज्यों के बारे में डिस्कशन किया गया है, जो कि आर्टिकल एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक है। एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस किसके बारे में है? राज्यों के बारे में। हमारे संविधान का भाग आठ, यह क्या है? केंद्र शासित प्रदेशों को लेकर है, जो कि है दो सौ उनचालीस से लेकर दो सौ बयालीस तक। समझ गए? हमारे संविधान में भाग सात नहीं है, यह आपको पता होगा, भाग सात को हटा दिया गया था। तो यहाँ पर हमारे पास देखिए कौन कौन से आर्टिकल्स हो गए, वन टू थ्री, इसके बाद भाग छह, भाग आठ, इसमें जितने भी आर्टिकल्स हैं आप चाहे तो डिटेल में पढ़ लें। हमारे चैनल पर इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स वाला वीडियो है जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन के सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को डिस्कस किया गया है, आप उसको देख सकते हैं। उसमें इसके जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है उसको हमने डिस्कस किया है। तो यहाँ पर ये जो हमारा वीडियो है ये खत्म होता है। मिलते हैं आपसे हम अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।